बड़ी दौड धूप के बाद वो आज आफिस पहुंचा उसका पहला इंटर्व्यू था घर से निकलते हुए वो सोच रहा था काश इंटर्व्यू में आज काम्याव हो गया तो अपने पुष्टेनी मकान को अलविदा कहकर यहीं शेहर में सेटल हो जाओंगा ममी पापा की रोज की चिक-चिक मगजमारी से छुटकारा मिल जाएगा शुबह उठने से लेकर रात को सोने तक होने वाली चिक-चिक से परिशान हो गया हूँ जब सोकर उठो तो पहले बिस्तर ठीक करो फिर बातरूम जाओ बातरूम से निकलो तो फर्मान जारी होता है नल चोड़ दूगा ओफिस में बहुत सारे उम्मीदवार बैठे थी बहुत का इंतजार कर रहे थे दस बच गे उसने देखा पैसेज की बत्ती अभी तक जल रही है मा याद आगे तो बत्ती बुजा दी ओफिस के दरवाजे पर कोई नहीं था बगल में रखे वाटर कुलर से पानी टपक रहा था पापा की डाट याद आगे पानी बंद कर दिया बोर्ड पर लिखा था इंटर्व्यू दूसरी मंजिल पर होगा सीडी की लाइट भी जल रही थी बंद करके आगे बढ़ा तो एक कुरसी रास्ते में थी उसे हटा कर उपर गया तो देखा पहले से मौ दोड़ाने के बाद उन्होंने कहा कब जोइन कर रहे हो उनके सवाल से मुझे यू लगा जैसे मजाख हो वो मेरा चहरा देखकर कहने लगे यह मजाख नहीं हकिकत है आज के इंटर्यू में किसे से कुछ पूछा ही नहीं सिर्फ सिसी टीवी में सब का बरताव देखा सब आ नहीं हो वो चाहे कितना भी होश्यार और चालाख हो मैनेजमेंट और जिंदगी की दौड़ धूप में काम्याब नहीं हो सकता घर पहुचकर ममी पापा को गले लगाया और उनसे माफी मांगकर उनका शुक्रिया अदा किया अपने जिंदगी की आजमाईश में उनकी संसकार का भी अपना मकाम है संसार में जीने के लिए संसकार जरूरी है संसकार के लिए माबाप का सम्मान जरूरी है जिन्दगी रहे ना रहे जीवित रहने का स्वाब इमान जरूरी है एक कहानी आपको अच्छी लगे तो अपने दोस्तों और रिष्टिदार